हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप सभी की स्टडी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel Study Vlogs with Shivendra पर। आज इस वीडियो में हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं Bharatiya Nyaya Sanhita 2023 का परिचय। तो ये शुरुआत करते हैं वीडियो की। Bharatiya Nyaya Sanhita को 25 दिसंबर 2023 को राष्ट्रपति की स्वीकृति मिली, यानी कि अधिनियमित हो गया। और साथ ही साथ हम आपको यहाँ यह भी बता दें कि 20 दिसंबर 2023 को राज्यसभा में पारित हुआ और 21 दिसंबर 2023 को लोकसभा में पारित किया गया और 25 दिसंबर 2023 को राष्ट्रपति की स्वीकृति मिलने पर यह पारित हो गया। बट लागू कब हुआ? 1 जुलाई 2024 से ये प्रभावी हुआ है। तो आखिर इसमें परिवर्तन की आवश्यकता क्या थी? तो Indian Pannel Code जो था वो अंग्रेजी युग का अवशेष था, यानी कि जो ब्रिटिश कालीन विधि थी उसका अवशेष, यानी कि 1860 की विधि अठारह सौ बासठ में इसको लागू किया गया, 1834 से इसका ड्राफ्ट बनना शुरू हुआ था। और इस वक्त इनमें आधुनिक अधिकारों और समावेशी विमर्श के अनुरूप बनाया जाना ज़रूरी था हमारे दांडिक विधियों को, इसलिए इनमें परिवर्तन की आवश्यकता पड़ी। इसका जो नामकरण है, यानी कि Bharatiya Nyaya Sanhita 2023 क्यों अगर रखा गया, तो इसका पीछे का हम लॉजिक देखें तो ब्रिटिश कानूनों का भारतीयकरण करने के लिए, लोगों के लिए एक संदेश भेजने के लिए और दंड से न्याय की ओर मुड़ना, ठीक है, दंड से न्याय की ओर मुड़ना यानी कि जो दंडादेश होते हैं उनको मॉडरेट मीडियम बनाना ताकि उनमें अपराध के अकॉर्डिंग कठिन कारावास भी हो, मृत्युदंड भी हो और साथ ही साथ सामुदायिक सेवा जैसे दंडों को भी इंक्लूड किया गया है। अगर बात की जाए इस पर सरकार और न्यायपालिका के दृष्टिकोण की, तो भारत के सीजेआई ने इसे मील का पत्थर बताया है और सरकार ने जो नागरिक हैं उन तक न्याय की पहुंच के सिद्धांतों के आधार पर जो स्टेट और सिटीजन है उनके रिलेशन के संबंध में इसकी आवश्यकता पर जोर दिया है। तो ये कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट थे, बल्कि अब देखते हैं यहाँ पर BNS का गठन, तो कितनी कितनी इसमें चैप्टर्स या फिर सेक्शंस हैं। तो BNS में 20 अध्याय हैं और ख़ासकर जो महिला और बच्चों के खिलाफ जो अपराध हैं, जो हत्याएं होती हैं, उनको यहाँ पर प्राथमिकता दी गई है, मतलब इनमें कठोर सजा को इंक्लूड किया गया है। आईपीसी में क्या था कि महिला और बच्चों से संबंधित जो क्राइम थे उनको मोस्टली पूरे आईपीसी के अंदर फैलाया हुआ था, जैसे 509 में भी था, 228 ए में, तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए बी सी डी, तीन सौ पचहत्तर छिहत्तर, मतलब काफ़ी जगह अपराध को इंक्लूड किया गया था। बट BNS में उनको समेकित कर दिया चैप्टर 5 में, जो भी मतलब बच्चों और महिलाओं से रिलेटेड आपको अपराध मिलेंगे चैप्टर 5 के अंतर्गत, यानी कि सेक्शन 63 से 99 चैप्टर 5 में सारे सेक्शंस को इंक्लूड कर दिया गया है। साथ ही साथ BNS के रूप को भी छोटा कर दिया गया है, जहां आईपीसी में 511 सेक्शंस आप पढ़ते थे, वहीं इसमें तीन सौ अट्ठावन धाराएं भी आप पढ़ेंगे, जो कि आईपीसी में कुछ रिपीट सेक्शन थे उनको यहाँ से रिमूव कर दिया। साथ ही साथ जो चीज़ें आईपीसी के अंदर सेक्शन बाय सेक्शन दी हुई थी उनको यहाँ पर सब सेक्शन में इंक्लूड कर दिया गया है। अगर बात की जाए जुर्माने और सजाओं की, तो उनको अनुकूल किया गया है, जो लगभग अगर बात करें हम 33 अपराधों के लिए तो जुर्माने बढ़ाए गए हैं। मोस्टली जो पाँच सौ रुपये, एक हज़ार रुपये इस प्रकार का जुर्माना था, तो उनको लगभग आपका कितना कर दिया है, ज़्यादातर पाँच हज़ार रुपये जुर्माना वहाँ पर कर दिया गया है। और तेईस, लगभग तेईस ऐसे अपराध हैं जिनमें अनिवार्य न्यूनतम सजा शुरू कर दी गई, मतलब जिनमें केवल एक ही सजा का प्रावधान था, तो वहाँ पर न्यूनतम से शुरुआत कर दी कि न्यूनतम इतना और मैक्सिमम इतना दिया जा सकता है, क्योंकि फिर मामले की कंडीशंस के अकॉर्डिंग अभियुक्त को सजा दी जा सके। परिभाषा खंड जो है वो आईपीसी में हम आठ एट से फिफ्टी टू ए तक देखते थे जो व्याख्याएं थी, बट BNS के अंदर जो है सारी परिभाषाओं को सेक्शन टू में इंक्लूड कर दिया गया है, जैसे कि अदर एक्ट्स में हम देखते थे। बट यहाँ पर कोई परिवर्तन किया गया नहीं, ऐसा खासकर चीज़ें परिवर्तित नहीं की गई हैं, मतलब सेम रखी गई हैं। बस सेक्शन टू में एक तो इंक्लूड किया गया जब तक संदर्भ अन्यथा अपेक्षित ना हो, मतलब यहाँ पर जो डेफिनेशन आप देखोगे शब्दों की सेक्शन टू में, तो जब तक उनका कोई अदर मीनिंग ना होगा जब तक आप उसे इसी सेंस में देखोगे, ये यहाँ पर लाइन का मतलब है। और जोड़ा क्या गया है विशेष चीज़ें, बच्चा यानी कि शिशु टू थ्री में यहाँ पर इंक्लूड किया गया है सेक्शन टू के सबसेक्शन थ्री में कि जो अठारह वर्ष से कम का वो सब शिशु की कैटेगरी में आएगा। दस्तावेज जो है पहले सिंपल थे, अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल रिकॉर्ड को इंक्लूड कर देगा और साथ ही ट्रांसजेंडर और न्यायाधीश, ये कुछ विशिष्ट परिभाषा यहाँ पर इंक्लूड की गई हैं। आईपीसी में हम जो देखते थे वो ब्रिटिश कैलेंडर का यूज़ हुआ था वर्ड का, बट यहाँ पर ग्रेगोरी कैलेंडर आपको देखने के लिए मिलेगा BNS के अंदर। साथ ही साथ एक न्यू पनिशमेंट भी यहाँ पर ऐड की गई है, सामुदायिक सेवा। ठीक है, सामुदायिक सेवा जो है BNS में पहली बार यूज़ की गई है। ये एक नई दंड प्रणाली को शामिल किया गया। हम आपको यहाँ बता दें कि ये पॉइंट भी फोर है इस पीडीएफ का आपके, और BNS के सेक्शन फोर में ही आपके टाइप्स ऑफ पनिशमेंट BNS के अंदर दी हुई है। मेनली सामुदायिक सेवा का उद्देश्य क्या है, देखिए कि जो जेल होती है उन पर बोझों को कम करना, क्योंकि मोस्टली छोटे से छोटे अपराध के लिए भी आप कह रहे हो उसको सीधे जेल में डालो, इससे क्या जेलों में अपराधियों की संख्या ज़्यादा बढ़ रही है और अव्यवस्था फैलती है। तो सामु जो छोटे छोटे जो क्राइम्स होते हैं उनमें अगर सामुदायिक सेवा जैसी पनिशमेंट दी जाएगी तो अपराधी को सुधरने का मौका भी मिलेगा, जिससे छोटे मोटे क्राइम्स के, और साथ ही साथ जेलों में लोगों की संख्या भी कम होगी और इससे सुधारात्मक न्याय को भी बढ़ावा मिलेगा। सामुदायिक सेवा शब्द को परिभाषित किया गया और इसमें मोस्टली अगर देखें तो BNS के अंदर आपको ये वर्ड कहीं परिभाषित नहीं मिलेगा। ये वर्ड जो आपको परिभाषित मिलेगा वो BNSS के अंदर परिभाषित मिलेगा सेक्शन 23 के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट अगर देखा जाए तो भारत में अपराध के लिए भारत के बाहर उकसाना, ये न्यू प्रोविजन जोड़ा गया है 48 के अंदर। अब अगर कोई व्यक्ति भारत के बाहर है और भारत के बाहर ही किसी व्यक्ति को भारत में अपराध करने के लिए उकसा रहा है तो वो भी पनिशेबल होगा। पहले केवल क्या था कि भारत के भीतर का व्यक्ति भारत से बाहर अपराध करने के लिए किसी व्यक्ति को उकसा रहा है। आईपीसी में आप देखते थे वन जीरो एट ए इस सेक्शन में। अब ये वाला प्रोविजन तो फोर्टी सेवन BNS में पहुंच गया है और फोर्टी एट जो है वो न्यू जोड़ दिया गया है। महिलाओं के खिलाफ अपराध में क्या है कि अगर वाइफ के साथ भी सेक्सुअल रिलेशन बनाया जाएगा और उसकी एज कितनी अठारह साल से कम है तो वो भी यहाँ पर अपराध की कैटेगरी में इंक्लूड किया जाएगा। पहले क्या था, सेक्शन 375 IPC के अंदर ये फिफ्टीन ईयर्स एज थी, जिस पर मोस्टली काफ़ी याचिकाएं वगैरह डली हुई थी कि इस एज को बढ़ाकर एटीन ईयर्स कर दिया जाए। और अब आप, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मोस्टली सेक्शन 63 BNS के अंदर इसको एटीन ईयर्स ही कर दिया गया है। नेक्स्ट हम देखते हैं जो बच्चे होते हैं बारह वर्ष से कम या सोलह वर्ष से कम के खिलाफ अगर सेक्सुअल ऑफेंसेस है तो उम्र श्रेणियों को एक अठारह वर्ष से कम में समेकित कर दिया गया है, क्योंकि टू थ्री में जो शिशु वर्ड आपने देखा अभी हमने आपको ऊपर बताया, तो वहाँ पर जो है शिशु को एटीन ईयर्स तक का जो एटीन ईयर्स से कम का जो व्यक्तियों को शिशु की कैटेगरी में है, तो इसलिए यहाँ पर ये एज बारह सोलह जो भी सबको ख़त्म करके मोस्टली अठारह वर्ष कर दी गई है। और जो महिलाएं होती हैं उनके खिलाफ या छल या विवाह का झूठा वादा करना, सेक्सुअल रिलेशन बनाना, ये जो चीज़ें हैं इनको और गैंगरेप वाले जो क्राइम्स हैं इनके लिए मोस्टली डेथ सेंटेंस अपराध मतलब दंड को इंक्लूड किया गया है। कुछ धाराओं में लिंग तटस्थ का उपयोग किया गया है, मतलब जो व्यक्ति पुरुष वर्ड आप देखते थे, जो पुरुष शब्द आप देखते थे, वहाँ पर क्या कर दिया है, जो कोई भी, मतलब मेनली अब ये नहीं है कि अगर कोई भी क्राइम है उसमें मतलब केवल पुरुष ही इंक्लूड होगा, जो कोई भी शब्द वहाँ पर यूज़ कर दिया गया है। बच्चों के खिलाफ अपराध, बच्चों को अपराध के लिए भर्ती, मतलब 69 जो BNS में जोड़ी गई कि बच्चों को किसी अपराध को करने के लिए भर्ती करना, उनको नियुक्त कर रहे हो, उनको लगा रहे हो, तो ये भी दंडनीय अपराध बना दिया गया। इनके बच्चों की बिक्री अगर कोई व्यक्ति करेगा तो उसके लिए कठोर सजा का प्रावधान यहाँ पर किया गया है। भीड़ द्वारा लिंचिंग, यानी कि पाँच या पाँच से अधिक व्यक्ति मिलकर जो है क्या कर रहे हैं कि समुदाय, भाषा, लिंग, जन्म स्थान, वंश, इन सब के आधार पर क्या कर रहे हैं, किसी व्यक्ति की डेथ कोज कर रहे हैं, तो 103 की उपधारा दो के अंतर्गत उसको पनिशेबल किया जाएगा। ये जो मोस्टली जो, जोड़ा गया है ये तहसीन एस पूनावाला का जो केस था, तो सुप्रीम कोर्ट ने उसमें जो डायरेक्शन दी थी उनके अकॉर्डिंग इसको यहाँ पर जोड़ा गया है। अगर हत्या कर देती है भीड़ किसी व्यक्ति की और तो 103 टू के अंतर्गत, और यदि उसे केवल घोर उपपत्ति होती है तो वो 117 की उपधारा चार के अंतर्गत अपराधी माना जाएगा। मोस्टली क्योंकि जैसे जैसे मॉब लिंचिंग के केसेस वर्तमान समय में बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे, ठीक है, जैसे कि बच्चा चोर या फिर <clears throat> गोवंश हत्या, ऐसा नहीं है कि केसेस झूठे थे, बट सच्चे से ज़्यादा झूठे केसेस यानी कि अफवाहें ज़्यादा उड़ रही थी, जिसके चलते किसी निर्दोष व्यक्ति को मोस्टली मारा जा रहा था भीड़ के द्वारा, तो इन सब के चलते इस प्रकार के कानून का लाना ज़रूरी हो गया था।
नेक्स्ट है आईपीसी 303 का पुनरुत्थान, यानी कि तीन सौ तीन आईपीसी, यानी कि अगर कोई व्यक्ति पहले किसी का मर्डर करके जेल में आजीवन कारावास की सजा भुगत रहा है, फिर आके मर्डर करता है, तो उसको ले एक ही पनिशमेंट थी मृत्युदंड। तो इसको मिट्टू वर्सेस पंजाब राज्य के केस में कॉन्स्टिट्यूशनली घोषित कर दिया था, बट BNS एक सौ चार में इसको फिर इंक्लूड कर दिया। बट अब यहाँ पर दो प्रकार के ऑप्शनली यहाँ पर पनिशमेंट हो गई, एक तो आजीवन कारावास और दूसरा मृत्युदंड हो गया है। अब केवल ये नहीं है कि केवल एक ही ऑप्शन है मृत्युदंड ही दिया जाएगा, ये चीज़ें नहीं हैं। सेक्शन 105 BNS यानी कि आईपीसी का 304 यानी कि आपराधिक मानव वध के लिए पनिशमेंट जो थी वो 304 में थी, बट BNS के अंदर आप उसको कहाँ देखोगे 105 के अंतर्गत इंक्लूड कर दिया। और यहाँ पर देखिए न्यूनतम सजा इंक्लूड कर दिया इसमें 5 साल। अब तक न्यूनतम सजा का प्रावधान नहीं था यहाँ पर, यानी कि 106 जो बहुत ज़्यादा विवादों में भी रही कि उपेक्षा द्वारा मृत्यु कारित करना 304 ए आईपीसी में जो आप पढ़ते थे, लेकिन यहाँ पर 106 की जो सबसेक्शन 2 था, यहाँ पर था कि अगर कोई ड्राइवर जो टक्कर मारकर भाग जाता है तो 10 साल का उसको कारावास था और साथ ही साथ जुर्माना भी था, जिसको लेकर ड्राइवर्स ने हड़ताल की थी काफ़ी ज़्यादा। बट देखिए इस प्रावधान को भी स्थगित रखा गया। 106 का जो सबसेक्शन 2 है उसको भी लागू नहीं किया गया, इसके बारे में कुछ आगे सोच विचार करके अमेंड करके इसको लागू किया जाएगा। बट पूरी आईपीसी सॉरी BNS जो है आपका फर्स्ट जुलाई 2024 को लागू हो गया, बट 106 का सबसेक्शन 2 अभी लागू नहीं हुआ है। BNS के अंदर 111 में संगठित अपराधों को भी परिभाषित किया गया कि कौन से अपराध जो हैं संगठित अपराध की कैटेगरी में इंक्लूड किए जाएंगे, जैसे कि किसी समूह सिंडिकेट द्वारा <clears throat> मतलब जो गैर कानूनी गतिविधियां होती हैं उनमें शामिल होना। तो इनमें क्या है, संगठित अपराधों के लिए सजा जो है कैसी रखी गई है वो अपराध की प्रकृति पर डिपेंड करेगा कि जो समूह है उसने किस प्रकार का अपराध किया, किस प्रकार के अपराध के लिए वो संगठित हो रहे हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग उनको पनिशमेंट दी जाएगी, जो कि 5 साल भी हो सकती है और उस पर डेथ पनिशमेंट भी दी जा सकती है। आप मामले की प्रकृति, अभी आप किस प्रकार के अपराध के लिए इकट्ठा हो रहे हो। कुछ तुच्छ संगठित अपराध भी यहाँ पर इंक्लूड किए गए जिनमें 1 साल से 7 साल तक की सजा का प्रावधान किया गया है। आतंकवादी गतिविधियां, ये न्यू प्रोविजन जोड़ा गया है BNS के सेक्शन 113 के अंतर्गत। तो यहाँ पर ये सेक्शन आपको बताएगा 113 की कौन कौन से ऐसे एक्ट हैं जो कि आतंकवादी कृत्य के अंतर्गत शामिल किए जाएंगे। साथ साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, राजद्रोह जो कि 124 ए आईपीसी में था, बीएनएसएस से इसको रिमूव कर दिया गया है। बट क्या ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है? बिल्कुल है। एक सौ बावन जोड़ी गई है जो बात करता है कि भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता को खतरे में डालने वाली जो गतिविधियां आप करोगे उनके लिए दंड की यहाँ पर बात की गई, तो वो ये अपने देश के विरुद्ध आप ऐसा कोई काम करते हो, तो राजद्रोह वर्ड को यहाँ से हटा दिया गया है। नेक्स्ट बात करते हैं आत्महत्या का प्रयास। तीन आप यहाँ पर क्या पढ़ते थे, 309 आईपीसी में आप पढ़ते थे आत्महत्या का प्रयास, बट डायरेक्टली आपको ऐसा कोई प्रोविजन BNS में नहीं मिलेगा। BNS में नया सेक्शन जोड़ा गया है 226, बट वो सिंपल आत्महत्या के प्रयास की बात नहीं करता। इस सेक्शन में कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति जो है अपने अनुचित कामों को करवाने के लिए पब्लिक सर्वेंट्स को आ, बाधा डाल रहा है उसके कामों को करने के लिए, और ये अनुचित प्रभाव डाल रहा है कि वो सुसाइड कर लेगा अगर आपने उसका काम नहीं किया, तो ऐसे में जो है 226 के अकॉर्डिंग वो व्यक्ति पनिशेबल होगा। उसके साथ ही गंभीर चोरी की भी सीमा बढ़ा दी गई। पहले चोरी के अंदर इतनी इतनी चीज़ें इंक्लूड नहीं थी, बट अब चोरी के लिए आ, विस्तार क्षेत्र बढ़ा दिया गया है, जैसे वाहन, सरकारी जो प्रॉपर्टी होगी, जो पूजा स्थल की मूर्तियाँ होती है, जो प्रतीक होते हैं, उनकी चोरी जो होती है उसको भी यहाँ पर शामिल कर लिया गया है। 304 BNS में आपने पढ़ा था कि स्नैचिंग को भी नया अपराध के रूप में इंक्लूड कर लिया। अवरोधक और सुधारात्मक दृष्टिकोण, यानी कि BNS जो है दो दृष्टिकोणों की बात करता है, सुधारात्मक की भी बात करता है और साथ ही साथ अवरोधक, यानी कि अगर आप छोटा क्राइम करो तो आपको सुधारात्मक दृष्टिकोण से देखा जाएगा ताकि आप सुधर जाओ, लेकिन आप अगर गंभीर अपराध करो तो फिर इसका मतलब अवरोधात्मक दृष्टिकोण आपके प्रति अपनाया जाएगा। नुकसान क्या है? रजिस्ट्री 425, मतलब उस समय इतना आईपीसी के अंदर इतना मतलब उसमें ज़्यादा चीज़ें इंक्लूड नहीं की गई थी, बट रजिस्ट्री को भी अब यहाँ पर विस्तारित कर दिया गया है, उसमें एक्स्ट्रा चीज़ें इंक्लूड कर दी गई हैं। ये कहता है BNS का section 197 sub section first clause D कहता है कि भारत की प्रभुता, एकता, अखंडता और सुरक्षा को खतरे में डालने वाले जो गलत और भ्रामक चीज़ें हैं, जो नोटिस है उन्हें आप बना रहे हो, उनको आप क्या कर रहे हो, पब्लिश कर रहे हो, तो वो क्या है यहाँ पर अपराध की कैटेगरी में इंक्लूड हो जाएगा। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, आप 320 आईपीसी घोरपति के कितने टाइप्स थे? 8 टाइप्स थे। मोस्टली टाइप्स यहाँ पर भी 8 है, BNS 116 में अब यहाँ पर आपका पहुँच गया है। बट ये वहाँ पर क्या था, जो आठवां टाइप्स आप पढ़ते थे कि अगर कोई व्यक्ति को इस प्रकार की उपपत्ति होती है कि वो 20 दिन तक उपपत्ति होती है, 20 दिन तक अपना काम नहीं कर सकता डेली यूजेस का, वहाँ पर वो 5 दिन घटाकर 15 दिन यहाँ पर कर दिए गए हैं। एलजीबीटी समुदाय के सेक्शन 377 जो था, जिसको कि नवतेज सिंह जौहर के केस में आधा मतलब आंशिक रूप से अनकॉन्स्टिट्यूशनली घोषित कर दिया गया था, बट यहाँ से इसको हटा दिया गया है। यहाँ पर आपको ऐसा कोई सेक्शन देखने के लिए नहीं मिलेगा नेचुरल ऑफेंसेस का BNS के अंदर। अन्य प्रोविजंस क्या हैं, देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जीवन पर्यंत कारावास को भी, मतलब जीवन पर्यंत कारावास से क्या मतलब है कि जो व्यक्ति जो अपराधी है उसका शेष प्राकृतिक शेष प्राकृत जीवन जो है, मतलब जो भी बची हुई उसकी लाइफ है वो कहाँ पर कटेगी, जेल के अंदर कटेगी। तो ऐसी परिभाषा आजीवन कारावास की दी हुई है। गंभीर चोट के केसेस, जैसे कि कोई व्यक्ति वेजिटेटिव स्थिति में पहुंच जाए, उसकी सोचने समझने की क्षमता खत्म हो जाए या उसे स्थायी विकलांगता हो जाए, तो ऐसे में दंड आजी 10 साल से आजीवन कारावास तक बढ़ा दिया गया है।
अब भविष्य की क्या दिशा होगी, ये जो लॉज हैं इनको लेकर भविष्य की क्या दशा दिशा होने वाली है, मतलब क्या चीज़ें, क्या नए दृष्टिकोण निकलने वाले हैं। तो भारत के जो सीजेआई उन्होंने कहा कि नए कानूनों को लागू करने के लिए एक पर्याप्त बुनियादी ढांचे का निर्माण किया जाना चाहिए। मतलब हर क्षेत्र में हर चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इनको लागू, इनको बनाया गया है। इसमें प्रौद्योगिकी सक्षम न्याय प्रणाली और प्रभावी मामले प्रबंधन शामिल है। कानून और उनका क्रियान्वयन एक निरंतर विकासशील क्षेत्र है जहां कोई अंतिम निर्णय नहीं होता। हालांकि समय की मांगों को पूरा करने के लिए सकारात्मक परिवर्तन को अपनाने की आवश्यकता है। इस प्रकार BNS भारतीय दंड प्रणाली में एक महत्वपूर्ण बदलाव है जो अधिक नवीन, नागरिक केंद्रित और सुधारात्मक दृष्टिकोण लाने का प्रयास करता है। यानी कि समय की मांगों को, समय के परिवर्तन को देखते हुए इस प्रकार के कानूनों को लाना ज़रूरी था, क्योंकि समाज परिवर्तनशील है और परिवर्तनशील समाज के अंदर नित नए एक्ट व्यक्ति करता है। जितना मनुष्य आगे प्रोग्रेस कर रहा है, आगे विकसित होने की कोशिश करता है, नित नए ऐसे काम वो कर जाता है जो कहीं ना कहीं अपराध की कैटेगरी में आते हैं, दूसरे व्यक्ति के अधिकारों का हनन होता है। तो इन चीज़ों को देखते हुए कहाँ तक हर साल तो किसी अधिनियम में संशोधन नहीं किया जा सकता ना, तो इन्हीं बदलावों को देखते हुए, इन्हीं परिवर्तनों को देखते हुए समाज के एक नए विधि की आवश्यकता थी जो कि बनकर तैयार भी हो चुकी हैं और एक जुलाई से आपकी लागू भी हो चुकी हैं। तो I hope आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी, तो इसीलिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर कीजिएगा और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लाइक भी कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी।